जी, दोबारा से वेलकम जी। आ, अब हमारी आउटलाइन कंप्लीट हो चुकी है। अब इसमें एक्स्ट्रा कलर जो है या कार्बन के जो डस्ट पार्टिकल्स आए थे उसको साफ़ करने की कोशिश कर रहे हैं ताकि सरफेस प्लेन और क्लियर हो जाए, फिर इसमें हम पेंट को शुरू करेंगे। जी, जैसा कि आप देख रहे हैं कि दोबारा से हमने कलरिंग शुरू कर दी है। आ, ये फर्स्ट में हम सबसे पहले light blue, sky blue use कर रहे हैं। इसके बाद दूसरे कलर, लेकिन सबसे पहले हमने स्काई ब्लू स्टार्ट किया है क्योंकि ये सबसे ज़्यादा कलर इस्तेमाल हुआ हुआ है पेंटिंग के अंदर। जी, जैसा कि आप देख रहे हैं कि हमारा ये स्काई ब्लू कंप्लीट हो रहा है फाइनल। तमाम जहाँ जहाँ स्काई ब्लू लगना था वहाँ लग चुका है। ये स्काई ब्लू लगने के बाद पेंटिंग की शक्ल इस तरह की कुछ। अभी इसमें मज़ीद कलर ऐड होने हैं, इसके डार्क शेड लगने हैं, हाइलाइट्स होनी है, शेड्स आने हैं।
शेडिंग होनी है कई जगहों पे, फिर जाके आपको ये पेंटिंग मुकम्मल होती नज़र आएगी। पर्शियन पेंटिंग्स का या पर्शियन आर्टिस्टों का ये सी मामला है कि ये लोग जो पेंट पेंट करते हैं सिंगल टोन में पेंट करते हैं। लेकिन Rangeen Ceramic के प्लेटफॉर्म से आप लोगों को जो ये पेंटिंग बनते नज़र आएगी, आप देखेंगे कि इसमें थ्री टोन तक हम इसको पेंट करेंगे इंशाल्लाह, और उसके बाद इसका लुक बिल्कुल डिफरेंट हो जाएगा और इसकी रिचनेस बहुत हाई हो जाएगी इंशाल्लाह। तो लम्हा ब लम्हा आपको दिखाते रहेंगे कि क्या और कैसे हो रहा है, ठीक है ना जी।